नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 12 मई 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है गुरुवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ऋतु वसंत का है, महीना वैशाख का है, शुक्ल पक्ष की ग्यारहवीं तिथि है, नक्षत्र उत्तरा है, योग हर्षण है। दिन का जो कर्ण है वो वनी है और जो रात का कर्ण है वह भव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर पाँच मिनट से लेकर दस बजकर चौवालीस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से लेकर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर दो बजकर दो मिनट से लेकर तीन बजकर उनतालीस मिनट तक और यमगंड काल प्रातः पाँच बजकर सैंतालीस मिनट से लेकर सात बजकर छब्बीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कन्या राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा बुध के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार गुरु के साथ प्रतियोग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के द्वितीय भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आज के दिन आपके महत्वपूर्ण इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है या फिर आपको आपके इन्वेस्टमेंट के बारे में या फिर कुछ लाभ के बारे में कहीं बाहर घूमना फिरना भी पड़ सकता है पड़ सकता है। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, उस सिलसिले में भी आपको कहीं बाहर घूमना फिरना पड़ सकता है। हालांकि आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, ये बात जान लेना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर आप आपको ध्यान देना आवश्यक है कि आपके जो करीबी जो व्यक्ति है या फिर आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति हैं उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो, इसी के ऊपर आपको ध्यान देना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के षष्ठ वृषभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो काफी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनमें और आप में काफ़ी अच्छी हारमोनी देखी जाएगी। आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बनती है। अब यहाँ पर दो तीन बातें हैं वो जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, कमिटमेंट, प्रोमिसेस या फिर अन्य किसी ऐसे कोई काम जिसके वजह से जो लाइबिलिटीज जिसे हम कहते हैं वो आज के दिन नहीं करना, जैसे कि लोन लेना है, इस प्रकार की बातें आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। घर के जो लोग हैं उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान रखना आने वाले दो से तीन दिनों में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण बात होगी। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो दिन आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति उनके लिए काफ़ी अच्छा होगा। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वो आराम आपको मिलेगा भी। घर के जो लोग हैं उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है, जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके लिए कहीं बाहर घूमना फिरना या फिर उनके लिए कुछ खर्चे वगैरह भी किए जाने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय या फिर कमिटमेंट, प्रोमिसेस बिल्कुल नहीं करना। उस प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी थोड़ा सा आपको सजग रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के लाभ भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए थोड़ा सा आप व्यस्त रहोगे, थोड़ा सा आप बिजी रहोगे, लेकिन आज के दिन आपको कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आज के दिन आपके महत्वपूर्ण जो काम है वो आप हाथ में ले सकते हो और वो पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। आने वाले दो से तीन दिनों में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आप अपनी जो भी महत्वपूर्ण फाइनेंशियल जो एक्सपेंडिचर रहेंगे या फिर खर्चे करना या फिर सेविंग करना, इन्वेस्टमेंट करना, इस प्रकार की बातें आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो वरिष्ठ होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है या फिर वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ पॉलिटिक्स वाली जो बात है उस प्रकार की बातें भी हो सकती हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके जो निर्णय रहेंगे वो काफ़ी मायनों में चूक सकते हैं आपके कार्य क्षेत्र के बारे में, तो इस विषय पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज के दिन आपको पैसे के बारे में कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। पिछले कई दिनों से अगर लाभ के बारे में लाभ आपको नहीं हो रहा था, उसमें अड़चने आ रही थी, तो आज का जो दिन जो दिन है काफ़ी अच्छा साबित होगा। आपके जो मित्र परिवार है उनसे भी आज के दिन आपको कुछ अच्छी मदद मिल सकती है, कुछ अच्छी सलाह भी मिल सकती है। आज के दिन आपके इन्वेस्टमेंट वगैरह होने की भी संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो आर्थिक स्तर के बारे में आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में महत्वपूर्ण डिसीजन जो कि आपके जीवन की दिशा बदल सकते हैं, जैसे कि रिस्क लेना, कोई बड़े डिसीजन लेना, इस प्रकार की बातें आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। अगर करते हो तो उसमें आप चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके राशि में स्थित कन्या राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे डिसीजन या फिर आने वाले दिनों में कुछ अच्छे महत्वपूर्ण निर्णय आप ले सकते हो जो कि आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। यहाँ पर दो तीन बातें वो ध्यान में लेना ज़्यादा आवश्यक है। भावनाओं में बहकर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर आपके काम की सराहना भी हो सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए अच्छा वक्त साबित होगा। सिर्फ आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिन में दो तीन बातें वो ध्यान में रखना का, काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। किसी को कोई कमिटमेंट करनी है, प्रॉमिसेस करने हैं या फिर किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आपको कहीं बाहर घूमना फिरना है, ट्रैवलिंग करनी है, तो खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आने वाले दो से तीन दिनों में बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। स्वास्थ्य के बारे में अनपेक्षित जो संभावना है, प्रॉब्लम वाली बात है, वो हो सकती है, तो ध्यान रखिए। अगर आप किसी व्याधि से पीड़ित हो तो उसके संदर्भ में भी कुछ लक्षण आने वाले दो से तीन दिनों में मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके अष्टम भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग कर नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है वैसे देखा जाए तो आज के दिन आपको मन शांति मिल सकती है। आपने देखा होगा कि पिछले कई दिनों से आप में और आपके वैवाहिक जोड़े जोड़ीदार या फिर आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनके साथ आपकी ज़्यादा नहीं जम जम रही है। तो आज का जो दिन हो, होगा थोड़ा सा अलग सा साबित होगा। काम के सिलसिले में कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर काम के सिलसिले में या फिर आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके सिलसिले में कुछ निर्णय वगैरह आज के दिन आपके हो सकते हैं। आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा। अगर आप विवाहित हो तो जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें और आप में मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बनती है और उसकी वजह से प्रॉब्लम आप दोनों में अनिश्चितता या फिर अविश्वास की जो बात है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है। उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार अगर आपके जो मित्र परिवार है उन उन्होंने अगर आपके पास किसी भी प्रकार की डिमांड की है तो उससे उसके बारे में काफ़ी सोच समझ कर आप निर्णय ले सकते हो, क्योंकि जो निर्णय आप लोगे वो भविष्य में जाकर आपके लिए प्रॉब्लम वाले हो सकते हैं। तो इसी वजह से थोड़ा सा जो भी बातें हैं सोच समझ कर आपको निर्णय लेना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित गुरु के साथ ये चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपको बहुत ही अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। ऐसे लाभ जो कि आप आपसे चुके हुए हैं या फिर आपको नहीं मिल रहे, पेंडिंग है, उस प्रकार के लाभ आज के दिन मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आप दोनों में जो कमिटमेंट है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, अंडरस्टैंडिंग है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो आज का जो दिन है आपके लिए पैसे के मामला मामले में या फिर रिलेशनशिप में मामले में काफ़ी अच्छा साबित होगा। सिर्फ आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति है उनके साथ छोटी छोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं, लेकिन इसके आपके रिलेशनशिप पर काफ़ी किसी प्रकार का गहरा असर नहीं होगा। उसी प्रकार आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में आपको सजग रहना बहुत ज़्यादा आवश्यक होगा। जहाँ पर आप काम करते हैं वहाँ पर के जो गुप्त शत्रु होंगे उनसे आपकी जो कार्रवाई है, आपके साथ जो कार्रवाई है बढ़ सकती है। आपकी जो कॉन्फिडेंशियल है वो भी स्पॉइल हो सकते हैं। आपके जो वरिष्ठ है उन उनमें और आप में किन्हीं कारणों की वजह से दरार आ सकती है या फिर अविश्वास हो सकता है। तो इन सभी के बारे में थोड़ा सा आपको सजग रहना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित गुरु के बुध के वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसमें आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आप जो भी अनुमान लगाओगे उस प्रकार से काम होने वाले हैं। आपके जो आप जहाँ पर काम करते हैं वहाँ पर के जो सहकर्मी होंगे उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। उसी प्रकार अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तू तू मैं में हो सकती है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आने वाले दो से तीन दिनों में मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह होने से की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हो तो सोच समझकर आने आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपको इन्वेस्टमेंट के बारे में डिसीजन लेने होंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छी बातें आपके साथ हो सकती है। उसी प्रकार आज का जो दिन है अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो काफ़ी अच्छे अनुभव आपको आ सकते हैं। आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जा सकती है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो भी कुछ अच्छे लाभ आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है। आज के दिन सिर्फ अगर आपको कोई महत्वपूर्ण डिसीजन लेना है तो उसके बारे में थोड़ा सा सोच समझ कर आपको डिसीजन लेने होंगे। उसी प्रकार आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपको अपने स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में अगर कोई समस्याएं इसके पहले आप में हैं तो उसके कुछ संकेत आपको मिल सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके घर के जो लोग होंगे उनमें और आप में छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वह तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। बस इसी के ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें, कुछ अच्छी खबर आज के दिन आपको मिल सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। आपका पैसे के मामलात में थोड़ा बहुत स्ट्रेस आज के दिन आपको आ सकता है। थोड़े बहुत खर्चे होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें और आप में किन्हीं कारणों की वजह से मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है या फिर जिसे हम ट्रस्ट कहते हैं, विश्वास कहते हैं या फिर अविश्वास जिसे हम कहते हैं, तो उस प्रकार की बातें होने की संभावना आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिन में होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है, तो उससे थोड़ा बचे रहें। तो कुल मिला के देखा जाए आज का जो दिन होगा आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा, लेकिन रिलेशनशिप के मामले में आपको थोड़ा सजग रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित वक्री बुध के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके राशि में स्थित गुरु के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी आप दो, आप दोनों में जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आने वाले दो से तीन दिनों में स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना आवश्यक है। स्वास्थ्य के बारे में अगर किसी भी प्रकार के मेडिकल हिस्ट्री अगर आपकी है तो उसके कुछ लक्षण है जो आपको दिखाई दे सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, आज आज के दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में पैसे के मामले में कोई भी प्रकार के बड़े जो डिसीजन है वो नहीं लेना। इन्वेस्टमेंट के बारे में है या फिर खर्चे के बारे में मामले में है, या फिर अगर आपको किसी को कोई बड़ी रकम देनी है तो ध्यान रखिए आज के दिन इस प्रकार की जो बातें हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना। तो दोस्तों ये था दिनांक 12 मई 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपने जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।